Welcome to my YouTube channel medical and nurses hub. मेरा नाम है कीर्ति। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम बहुत ही जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स आते हैं एग्जाम में GI system से, Digestive System से, वो डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर ये पार्ट फर्स्ट है जिसमें हम एनाटॉमी एंड Physiology के जो बेसिक पॉइंट्स आते हैं एग्जाम में वो पढ़ेंगे। नेक्स्ट पार्ट रहेगा जिसमें डिसीज पोर्शन कवर करेंगे जो एमएसएन से रिलेट करते हुए क्वेश्चन रहेंगे। तो यहाँ पर पार्ट फर्स्ट में हम पढ़ेंगे Digestive System स्टार्ट कहाँ से होता है, एंडिंग कहाँ पर होती है और कौन कौन सी फंक्शनिंग होती है जो ऑर्गन्स है Digestive System में, मेन ऑर्गन क्या है, Accessory organ क्या है, सभी पॉइंट्स पढ़ेंगे यहाँ पर। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो एंड तक जरूर देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकॉन बटन को प्रेस करें, जैसे ही मैं वीडियो पब्लिश करूँ आपको नोटिफिकेशन मिले और आप लोग देख सकें, ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। सो, जैसे कि अभी आप लोग सब जानते हैं कि लॉकडाउन भी ओपन हो गया है, ऑल ओवर Nursing के भी धीरे धीरे एग्जाम्स होना स्टार्ट हो गए हैं। कहीं कॉन्ट्रैक्ट बेस पर ले रहे हैं तो कहीं परमानेंट बेस पर, तो एग्ज़ाम्स भी होंगे, इसलिए आपको तैयारी करना ज़रूरी है। तो यहाँ पर Digestive System से मेनली जो क्वेश्चन बनते हैं एग्ज़ाम में हम वो पढ़ेंगे। तो यहाँ पर है पार्ट फर्स्ट जिसमें एनाटमी की क्या, कौन सा ऑर्गन है, कहाँ सिचुएटेड है और क्या इसकी फंक्शनिंग है। तो यहाँ पर पार्ट फर्स्ट में हम सबसे पहले बात करेंगे what is a GI system. तो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिस्टम है क्या? It's a continuous canal that start from oral cavity and complete और end with the anal canal. GI system क्या है? कैनाल है, मीन्स खोखला पाइप टाइप से भी हम कह सकते हैं, या फिर कैनाल, या हिंदी में इसकी बात की जाए तो जिसको गुहा कहते हैं, खोखली। तो ये कंटिन्यूस कैनाल है, कहाँ से स्टार्ट होती है? oral cavity से, इंजेशन से स्टार्ट होती है, इंटेक से स्टार्ट होती है, और जो फूड बाहर निकाला जाता है, एक्सक्रीट किया जाता है, तो एंड कहाँ पर होगी, कंप्लीट कहाँ पर होगी? anal canal में। तो क्या काम है GI system का? फूड इंटेक करना, इंजेशन, then swallowing, उसको चबाना, फिर उस चीज़ को डाइजेस्ट करना जो आपने खाया है। डाइजेशन के बाद जो उसमें जो भी प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, जो भी माइक्रो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स रहे, एलिमेंट्स रहे, उनको एब्जॉर्ब करना। उसके बाद उनका मेटाबॉलिज्म किया जाता है, then जो बचा हुआ वेस्ट है उसको एक्सक्रीट किया जाता है। Digestive System का मेन यही काम है। तो यहाँ पर जीआई ट्रैक्ट और Digestive System के लिए और किस नाम से जाना जाता है? Gastrointestinal system, alimentary canal, digestive digestion tract और GIT tract. तो यहाँ पर बहुत सारे ऑर्गन्स होते हैं और जो GI system में काम करते हैं, जो भी जैसे रेस्पिरेटरी सिस्टम में लंग्स है, ट्रैकिया है, सभी इसके ऑर्गन हो जाएंगे। वैसे ही GI system में टू टाइप्स के ऑर्गन होते हैं, एक तो होते हैं मेन ऑर्गन, दूसरे Accessory organ. मेन ऑर्गन की बात की जाए तो वो, वो जो मेनली जीआई ट्रैक्ट के लिए ही काम करते हैं। Accessory में ऐसे ऑर्गन आते हैं जो खाना खाने पीने चबाने के अलावा और अदर काम में भी हेल्पफुल होते हैं, तो क्या हो जाते हैं? Accessory organ. तो यहाँ पर जीआई ट्रैक्ट सिस्टम के ऑर्गन की बात करें हम कि क्या क्या ऑर्गन पाए जाते हैं इसमें, तो oral cavity, oesophagus, stomach, small intestine, large intestine and anal canal और Rectum. तो क्या हो गए? मेन ऑर्गन हो गए जीआई ट्रैक्ट के। और जो Accessory organ है वो क्या है? Liver, pancreas, gall bladder, teeth and tongue. Teeth and tongue किस में आ जाएंगे? Oral cavity में। तो यहाँ पर मेन ऑर्गन हो गया जी, Accessory organ हो गया जीआई ट्रैक्ट के। सबसे पहले हम बात करेंगे oral cavity की। तो स्टार्टिंग कहाँ से है जीआई ट्रैक्ट की, एलिमेंट्री कैनाल की? Oral cavity से। तो बात करते हैं हम सबसे पहले oral cavity की। Oral cavity को माउथ और oral cavity और बकल कैविटी के नाम से भी जाना जाता है। कभी-कभी एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है बकल कैविटी क्या है, तो oral cavity, माउथ और ओरल कैनाल के लिए क्या कहा जाता है? Buccal cavity. तो यहाँ पर हम स्टार्टिंग करेंगे Teeth से। बात जब दांतों की की जा रही हो, दांतों Teeth के क्या क्या पार्ट्स होते हैं, कैसे काम करते हैं, किस कितने टाइप के Teeth होते हैं, यहाँ पर नर्व और ब्लड वेसल की सप्लाई कैसे होती है, कहाँ होती है, सभी पॉइंट यहाँ पे हम पढ़ेंगे। देखिए यहाँ पे इमेज भी दी हुई है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि Teeth के थ्री पार्ट होते हैं generally, crown, neck and root. Image में आप देख सकते हैं first part is crown, then neck, last is root. जो रूट होती है यहाँ पर कुछ पल्प प्रेजेंट होते हैं, वहीं पे नर्व और ब्लड की सप्लाई होती है। इस इमेज में आपको इजीली समझ में आ जाएगा। तो रूट है जो किससे बना हुआ होता है, जो जड़ है जिसको हम कहें दांतों की, तो रूट बना हुआ होता है सीमेंटोब्लास्ट सेल्स से। जो सीमेंटोब्लास्ट सेल्स हैं क्या सीक्रेट करती हैं, करती हैं कैल्शियम फॉस्फेट का निर्माण करती हैं। कौन सी सेल? सीमेंटोब्लास्ट। रूट किससे बना हुआ है? सीमेंटोब्लास्ट सेल से। तो यहाँ पर कैविटी में पल्प प्रेजेंट होते हैं। मैंने आपको बताया है जस्ट अभी कि रूट में जो रूट में जो कुछ कैविटी पाई जाती हैं तो वहाँ पर उन कैविटीज़ में कुछ पल्प रहेंगे और उन पल्स में क्या होता है, देखिए पल्प कैविटी में, पल्प कैविटी में ब्लड की सप्लाई होगी, नर्व सप्लाई होगी, ये सभी चीज़ें कहाँ पर होती हैं? पल्प कैविटी में। और ये कहाँ पर पाई जाती है? रूट में। नेक्स्ट हम बात करते हैं Teeth की। तो Teeth टू टाइप के होंगे, एक तो परमानेंट और दूसरे टेम्प्ररी और प्राइमरी। तो प्राइमरी Teeth हैं जो, जिनको मिल्की, <clears throat> प्रीमियर, टेम्प्ररी और डेसिडियस Teeth के नाम से भी जाना जाता है। तो जो टेम्प्ररी Teeth हैं और प्राइमरी Teeth हैं, इनको कैलकुलेट करने का फॉर्मूला भी कई बार एग्जाम में है कि टेम्प्ररी को कैसे कैलकुलेट करेंगे और प्राइमरी को।
परमानेंट Teeth का जो कैलकुलेशन है वो कैसे किया जाएगा। तो यहाँ पर बात की जा रही है Teeth की, तो टेम्पररी Teeth को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला कई बार एग्जाम में आया, तो वो है two one zero two by two one zero two. इसको मैं अभी आपके लिए बताऊंगी कि टू वन जीरो टू और टू वन जीरो टू है क्या। हाफ ओरल जो हाफ Teeth का पार्ट है इससे इनको कैलकुलेट किया जाता है। परमानेंट Teeth होते हैं, लाइफ टाइम रहेंगे, तो वो कौन से हैं, टू वन टू थ्री, इनका फॉर्मूला है टू वन टू थ्री। दोनों फॉर्मूला डिफरेंट है, इनको आपके लिए याद रखना है। तो जो Teeth का जो सबसे Teeth है, सबसे हार्डेस्ट पार्ट इसका क्या हो जाएगा, सबसे हार्डेस्ट पार्ट, पार्ट होता है Teeth का डेंटाइन, जो सबसे ऊपर की तरफ प्रेजेंट रहेगा। सॉरी, एनेमल है जो Teeth का सबसे हार्डेस्ट पार्ट रहेगा, उसके बाद आता है डेंटाइन। तो यहाँ पर बात जब हम कर रहे हैं कि जो पार्ट है Teeth के किन किन पार्ट से मिलके बना हुआ था, एनेमल, डेंटाइन, पल्प, सीमेंटम और प्रीडोमिनेंट लिगामेंट। तो ये पार्ट है Teeth के, जो एनेमल किससे बना हुआ तो ये सबसे हार्डेस्ट पार्ट है Teeth का। जो वाइटर कलर का पार्ट होता है Teeth का वो क्या कहलाता है, एनेमल होता है। मेनली है जो कैल्शियम फॉस्फेट से बना हुआ होता है। कैल्शियम फॉस्फेट क्या है, एक रॉक हार्ड मिनरल है जिससे एनेमल का निर्माण होता है। दांतों का सबसे हार्डेस्ट पार्ट है, एग्जाम में आ, आ चुका है कई बार कि जो दांतों में जो एनेमल है वो किससे बना हुआ होता है, तो बना हुआ था कैल्शियम फॉस्फेट से। नेक्स्ट बात करते हैं हम डेंटाइन की, तो डेंटाइन कहाँ पर प्रेजेंट होता है, अंडरलाइंग द एनेमल. एनेमल के नीचे की तरफ क्या प्रेजेंट होता है, डेंटाइन। तो यहाँ पर कुछ माइक्रोस्कोपिक ट्यूब्स प्रेजेंट होती हैं। यदि जो एनेमल डैमेज होता है कभी भी या फिर कुछ भी सेंसेशन होता है तो वो कहाँ पर डेंटाइन के कारण आपको पता चल जाता है, सेंसिटिविटी या फिर कुछ पेन होता है। नेक्स्ट है पल्प। पल्प क्या है, सबसे सॉफ्ट पार्ट है Teeth का, जहाँ पर ब्लड वेसल्स और नर्व की सप्लाई होती है। याद रखना आपको, सबसे हार्डेस्ट है एनेमल, सबसे सॉफ्ट पार्ट है पल्प। नेक्स्ट है सीमेंटम। तो सीमेंटम है जो कनेक्टिव टिश्यू की एक लेयर है, रूट को बाइंड, जो गम्स हैं और जॉ बोन है वहाँ पे बाइंड करके रखता है क्या, सीमेंटम। और किससे बना हुआ होता है, कनेक्टिव टिश्यू से। लास्ट है periodontal ligament, sorry periodontal ligament है जो किसमें हेल्प करते हैं, Teeth को टाइटली जो जॉ है उसके अगेंस्ट काम करने में। नेक्स्ट हम बात करते हैं तो जो नॉर्मल लोगों में Teeth होते हैं वो कितने होते हैं, नॉर्मल एडल्ट में थर्टी टू Teeth. जो भी हमने फॉर्मूला पढ़ा two one zero two, two one zero two, तो इसको अभी मैं बता दूं, जो टू कितने हैं, इंसीजर, वन कैनाइन, जीरो प्रीमोलार्स, क्योंकि ये टूट जाते हैं बच्चों में छः साल तक की एज में, सॉरी छः साल की एज के बाद उनके जो Teeth हैं, Primary Teeth हैं, वो मिल्की Teeth गिर जाते हैं। तो प्रीमोलार कितने होते हैं, आठ, आठ कितने होते हैं, मोलार्स। तो एडल्ट की बात यहाँ पे की जा रही है, तो यहाँ पर हाफ हाफ पार्ट को कैलकुलेट किया जाता है जनरली।
तो यहाँ पर टू इंसीजर, कैनाइन, जीरो क्या है premolars and two is molars. और जो विजडम Teeth होते हैं जिनको थर्ड मोलार Teeth के नाम से जाना जाता है, ये Primary Teeth हैं और जो बच्चों की Teeth हैं उनमें एब्सेंट होते हैं। आपको याद रखना है कि जो बच्चे होते हैं Primary Teeth होते हैं उनमें प्रीमोलार्स और थर्ड मोलार Teeth या फिर विजडम Teeth हैं जो एब्सेंट रहते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे टंग की। अभी तक तो हमने पढ़ा Teeth, दांतों के बारे में कितने पार्ट हैं, कहाँ इनकी ब्लड की सप्लाई होगी, कौन सा पार्ट हार्ड है। नेक्स्ट बात करते हैं टंग की। जीभ क्या है हमारी बॉडी का सबसे सॉफ्ट पार्ट माना जाता है टंग के लिए। और यहाँ पर इसकी लेंथ कितनी होती है, तो जो लेंथ है नॉर्मल लेंथ, अप्रोक्सीमेट लेंथ है वो टेन सेंटीमीटर। यदि टंग की लेंथ मोर देन टेन सेंटीमीटर हो तो इसको मैक्रोग्लोसिया के नाम से जाना जाता है, और यदि लेस देन टेन सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर से कम, तो इसको माइक्रोग्लोसिया के नाम से जाना जाता है। तो आपको मेन याद रखना है length of tongue that is ten centimetre. Weight होता है जो मेल में ज़्यादा होता है टंग का सेवेंटी ग्राम, फीमेल में सिक्सटी ग्राम। और जो वुमेन की टंग होती है वो शॉर्टर देन मैन होती है। यहाँ पर कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट करके मैंने एक इमेज रखी हुई है। और यहाँ पर जो वुमेन की टंग क्या है, शॉर्टर है कंपैरिजन टू मैन के। तो सबसे ज़्यादा लंबी टंग किसकी होती है, लार्जेस्ट टंग बात की जाए, आपका जीके भी यहाँ पे एक क्वेश्चन हो जाएगा, तो वो होती है ब्लू व्हेल की, जिसका वेट कितना होता है पाँच हज़ार चार सौ एल बी एस। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी टंग होती होगी। और यहाँ पर अस्सी परसेंट जो बैक्टीरिया वायरस जो बैक्टीरिया होते हैं हमारी माउथ में, हाफ बैक्टीरिया किसमें प्रेजेंट होते हैं, टंग में। बात हम करेंगे कि टंग में कितनी टेस्ट बड्स हैं, तो टंग में जो टेस्ट जो सेंसेशन होते हैं जनरली, तो यहाँ पर अलग अलग तरीके के होते हैं, सॉर, स्वीट, सॉल्टी, बिटर। तो जो स्वीट है वो टिप ऑफ टंग में पाए देखने को मिलेगा, सॉल्टी अलग मिलेगा, सॉर दोनों साइड में मिलेगा, बिटर जो सेंटर पार्ट में आपके लिए जो बिटर टेस्ट आएगा, और उमामी, उमामी में कुछ ऐसे टेस्ट आएंगे जो आपने कुछ ऐसी अजीब सी चीज़ खाई उसके बाद जो आपको टेस्ट आए वो क्या आएगा उमामी में, जनरली मेडिसिन में आपको मिलेगा जो अब भी आपको ऐसी दवाई खाएंगे उसमें। नेक्स्ट हम बात करेंगे सलाइवरी ग्लैंड की। सलाइवरी ग्लैंड को आपको अच्छे से पढ़ना है क्योंकि इसमें से कई बार क्वेश्चन आए। टंग में से जनरली दो से तीन क्वेश्चन बन सकते हैं। एक तो उसकी जो लेंथ है और उसकी जो वेट है, मैंने आपको याद रखना है। बात आती है सलाइवरी ग्लैंड की, तो थ्री पेयर्स में सलाइवरी ग्लैंड्स हैं जो प्रेजेंट होती हैं। और ये किस तरीके की ग्लैंड है, एक्सोक्राइन ग्लैंड है, क्योंकि ये सलाइवा का प्रोडक्शन करती हैं। एक्सोक्राइन ग्लैंड कैसी ग्लैंड होती हैं जो डायरेक्ट कुछ भी सीक्रेशन को डक्ट में पहुंचाएं। और जो एंडोक्राइन होती हैं वो क्या सीक्रेट करती हैं, हार्मोन को सीक्रेट करती हैं, अदर पार्ट के थ्रू पहुंच पाता है किसी और पार्ट तक वो चीज़। बट यहाँ पर जो एक्सोक्राइन ग्लैंड है डायरेक्ट जो सीक्रेशन करती हैं किसमें करती हैं, डक्ट में करती हैं। तो ह्यूमन बॉडी में थ्री पेयर्ड में ग्लैंड प्रेजेंट होती है सलाइवरी ग्लैंड।
टू पैरोटिड्स, टू सबमैंडिबुलर जो बिलो द मैंडिबल रहेंगी एंड सबलिंगुअल जो टंग के नीचे प्रेजेंट रहेंगी। तो कितनी ग्लैंड होती हैं ह्यूमन बॉडी में? सलाइवरी ग्लैंड सलाइवा का लार का सीक्रेशन करती हैं और बनाती हैं। पैरोटिड, सबमैंडिबुलर एंड सबलिंगुअल। तो जो तीनों ग्लैंड हैं किस किसमें प्रेजेंट होती हैं? पेयर्स में। तो बात हम सबसे पहले करेंगे पैरोटिड ग्लैंड की। तो पैरोटिड ग्लैंड है लार्जेस्ट सलाइवरी ग्लैंड है और ये टोटल 20 परसेंट सलाइवा का जो प्रोडक्शन करती है और ये कहाँ पर प्रेजेंट होती है? Anterior and inferior ear lobe के पास। और ये सबसे बड़ी पैरोटिड ग्लैंड तो है ही, सॉरी सलाइवरी ग्लैंड तो है ही, साथ ही साथ जो मम्स और वायरल का इन्फेक्शन होता है तो किसके कारण होता है? जब पैरोटिड ग्लैंड में किसी भी तरीके का इन्फेक्शन प्रेजेंट हो। और जो इम्यूनोग्लोबुलिन ए है, आईजीए, जो आईजी पढ़े हैं हमने, आईजीए ईजीएम, तो जो मेन जो इम्यूनोग्लोबुलिन है वो एक ही है, इम्यूनोग्लोबुलिन ए जो सलाइवा में प्रेजेंट होता है। और पर डे हमारी बॉडी 1500 सौ एम एल सलाइवा का सीक्रेट करती है। नेक्स्ट है पीएच। तो जो पीएच होता है सलाइवा का वो होता है 6.35 टू 6.85। नेक्स्ट है यहाँ पर जो एंजाइम भी सीक्रेट किए जाते हैं पैरोटिड ग्लैंड से, तो क्या है? अल्फा अमाइलेज एंजाइम और पैटेलिन एंजाइम जो कार्बोहाइड्रेट ब्रेकडाउन में हेल्पफुल होते हैं। दूसरा है लिंगुअल लाइपेज, तो ये फैट इमल्सिफिकेशन में हेल्पफुल होते हैं। और इसकी कुछ प्रॉब्लम्स भी होती हैं यदि हमारी बॉडी में सलाइवा का सीक्रेशन ना हो या फिर एक्सेसिव सीक्रेशन हो तो अलग अलग कंडीशन होती हैं। फर्स्ट है जीरोस्टोमिया, जिसमें क्या होगा, सलाइवा का सीक्रेशन कम होगा। तो ये कंडीशन यहाँ पे बात हम कर रहे हैं जीरोस्टोमिया की, लार का सीक्रेशन कम हो रहा हो या फिर बहुत ही ज़्यादा, सॉरी बहुत ही कम हो रहा है, फिर हो ही नहीं रहा हो, जिसको हम हिंदी में बात की जाए तो मुंह सूखना भी कह सकते हैं जीरोस्टोमिया। तो इसको ट्रीट करने के लिए मेडिसिन जनरली एग्जाम में पूछी जाती हैं, तो वो है पिलोकार्पिन। जीरोस्टोमिया की कंडीशन को पिलोकार्पिन के थ्रू ट्रीट किया जाता है। दूसरा है हाइपर सलाइवेशन, जिसमें एक्सेसिव सलाइवा प्रोडक्शन हो रहा है, तो इसके लिए एट्रोपिन मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे Esophagus की। तो अभी तक हमने सलाइवरी ग्लैंड पढ़ ली, थ्री पेयर्स में होती हैं, parotid, submandibular and sublingual. Parotid कहाँ पर प्रेजेंट होगी? एंटीरियर इंफीरियर ईयर लोब में। सबमैंडिबुलर कहाँ पर रहेंगी? Below the mandible and sublingual below the tongue. तो ये हमने पढ़ ली ग्लैंड। पर डे पंद्रह सौ एम एल सलाइवा सीक्रेट होती है हमारी बॉडी से, जो सलाइवरी ग्लैंड सीक्रेशन करती है कितना? पंद्रह सौ एम एल। नेक्स्ट हम बात करेंगे Esophagus की। तो Esophagus एक हॉलो फूड पाइप है। यहाँ पर ये देखिए इमेज दी हुई है। जो Esophagus है, जो oral cavity के बाद जो पार्ट आता है वो आता है Esophagus. Esophagus किससे कनेक्ट होता है? Stomach से। तो Esophagus एक क्या है? फूड पाइप, जो फूड को कैरी करेगा Stomach तक के लिए। ये कहाँ पर प्रेजेंट होता है? बिहाइंड द ट्रैकिया। जो लोकेशन है इसकी वो C six to T twelve. जो वर्टिब्रा है हमारी थोरेसिक ट्वेल्व तक है जो प्रेजेंट रहेगा। टी इलेवन जब यहाँ पे आएगा तो यहाँ पर ये देखिए जो कर्व बनती है यहाँ से इस कर्व को, लेकिन जो स्टार्टिंग पॉइंट हम मानते हैं तो वो है C six to T twelve. जो टोटल लेंथ होती है वो होती है पच्चीस सेंटीमीटर लॉन्ग। जो पूरा Esophagus है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर लंबा होगा। और इसमें कुछ स्फिंक्टर प्रेजेंट होते हैं जो फूड रिगर्जिटेशन के लिए हेल्पफुल होते हैं। तो यहाँ पर अपर एंड लोअर टू तरीके टू टाइप्स के स्फिंक्टर प्रेजेंट होते हैं Esophagus में। अपर के लिए जो क्रेकोफेरेंजियल स्फिंक्टर कहा जाता है और दूसरा लोअर जिसको कार्डिया कहा जाता है। तो लोअर जो स्फिंक्टर है किसके लिए हेल्पफुल होता है? प्रिवेंट द फूड रिगर्जिटेशन। तो दोनों तरीके के जो स्फिंक्टर Esophagus में पाए जाते हैं फूड रिगर्जिटेशन के लिए हेल्पफुल करते हैं, प्रिवेंट करते हैं कि फूड का जो रिगर्जिटेशन हो वो ना हो, क्योंकि फूड रिगर्जिटेशन की कंडीशन ओनली एनिमल्स में पाई जाती है, क्योंकि उसमें जो Esophagus होते हैं उसके फोर पार्ट में उनको डिवाइड कर दिया जाता है, इसके कारण जो स्फिंक्टर प्रेजेंट नहीं होते, इसके कारण क्या होता है फूड, जब आपने गाय को देखा होगा कि वो खा के थोड़ी देर बाद बैठ के जो अपना जो फूड है उसको वापस मुंह में लाएगी, फिर उसको चबाएगी, फिर डाइजेस्ट करेगी। तो इस तरीके से जो प्रोसेस है ह्यूमन बॉडी में नहीं होती। तो Esophagus क्या है? फूड पाइप है, ट्रैकिया के पीछे प्रेजेंट होगा। जनरली लोकेशन पूछी जाती है एग्जाम में, तो क्या है C six to T twelve. और लेंथ है वो कितनी होती है? पच्चीस सेंटीमीटर। टू टाइप्स के स्फिंक्टर प्रेजेंट होते हैं, अपर एंड लोअर, जो फूड रिगर्जिटेशन के लिए हेल्पफुल होते हैं, प्रिवेंट करते हैं फूड रिगर्जिटेशन के लिए। नेक्स्ट हम बात करेंगे Stomach की। तो Stomach क्या है? जे शेप्ड मस्कुलर ऑर्गन है। इसके चार पार्ट होते हैं, cardia, fundus, body, pylorus and antrum. तो यहाँ पर जो पार्ट है उनकी बात करते हैं हम। तो फर्स्ट पार्ट क्या होता है जो Esophagus के जस्ट पास में प्रेजेंट होता है, कार्डिया। इसके पहले हमने क्या पढ़ा? Esophagus. Esophagus कहाँ से कनेक्ट होता है? Stomach से। तो ये कहाँ कनेक्ट होगा? Esophagus का जो लास्ट पार्ट है वो कार्डिया से कनेक्ट होगा। तो ये फर्स्ट पार्ट क्या हो गया? कार्डिया। नेक्स्ट है फंडस। फंडस अपर पार्ट है Stomach का जो कार्डिया के बाद आएगा। थर्ड पार्ट इज बॉडी और कार्पस। तो ये मेन पार्ट है Stomach का जो, जो लोअर और अपर पार्ट्स उनके बीच में प्रेजेंट होगा। बॉडी, बॉडी क्या है? मेन पार्ट है Stomach का। थर्ड आता है एंट्रम और उसके बाद आता है पाइलोरस। तो जो एंट्रम पार्ट लोअर पोर्शन है जो इंटेस्टाइन के, small intestine के पास ही प्रेजेंट होगा, जहाँ पर फूड क्या होता है? गैस्ट्रिक जूस के साथ मिक्स होगा, क्योंकि Stomach में ही कुछ गैस्ट्रिक जूस बनते हैं जिनका सीक्रेशन किया जाता है और उसके बाद वो खाने में मिलके क्या करते हैं? डाइजेशन में हेल्पफुल होते हैं। तो यहाँ पर हमने बात की Stomach क्या है? जे शेप्ड मस्कुलर ऑर्गन है। इसके चार पार्ट होते हैं, cardia, fundus, body, antrum. Next हम पढ़ते हैं गैस्ट्रिक ग्लैंड, जो Stomach में ही प्रेजेंट रहती हैं। तो गैस्ट्रिक ग्लैंड की बात की जाए तो fundic gland, cardiac gland and pyloric gland. तो जो फंडस में प्रेजेंट होंगे वो फंडिक ग्लैंड है, दूसरी cardiac and third is pyloric gland. जो ग्लैंड है और जो ग्लैंड पिट्स हैं कहाँ पर होते हैं? Stomach की लाइनिंग में। जो हमने Stomach पढ़ा है, इसके पार्ट पढ़े हैं, इसकी जो लाइनिंग है, आउटर लाइनिंग, यहाँ पर उतनी क्लियर इमेज तो नहीं है जिसमें हम पूरी जो एनाटमी पढ़ सकें। यहाँ पर ओनली बेस्ड वाली इमेज दी हुई है मैंने। तो यहाँ पर जो ग्लैंड्स हैं, गैस्ट्रिक ग्लैंड, सभी जो Stomach की लाइनिंग है यहाँ पर प्रेजेंट रहती हैं। तो फर्स्ट ग्लैंड क्या है? फंडिक ग्लैंड। तो इसमें हम जो ग्लैंड्स हैं उनमें वो पढ़ेंगे कि कौन सी ग्लैंड किस तरीके का सीक्रेशन करेगी। जो फंडिक ग्लैंड है जिनको ऑक्सेंटिक ग्लैंड्स के नाम से भी जाना जाता है, fundus and body of the stomach में प्रेजेंट होती हैं। जो पार्ट पढ़े हैं हमने Stomach के, फंडस एंड बॉडी, तो उसमें कौन सी ग्लैंड प्रेजेंट होती हैं? फंडिक ग्लैंड। और ये बहुत ही सिंपल स्ट्रेट ट्यूब्स टाइप से होती हैं, जो क्या करती हैं, एक या फिर एक से ज़्यादा जो ओपन होती हैं किसमें, एक सिंगल डक्ट में, एक या एक से ज़्यादा फंडिक ग्लैंड होंगी, लेकिन एक सिंगल डक्ट में क्या होंगी, ओपन होंगी और ये अलग अलग तरीके के जो सीक्रेशन है वो करेंगी। तो फर्स्ट है यहाँ पर पेराइटल सेल्स और ऑक्सेंटिक सेल्स, जो फंडिक ग्लैंड में, और जो ऑक्सेंटिक ग्लैंड्स में जो सेल्स हैं वो कौन सी हैं, पेराइटल सेल्स और ऑक्सेंटिक सेल्स। तो ये एच सी एल का, हाइड्रोक्लोरिक एसिड का और इंट्रिंसिक फैक्टर्स का सीक्रेशन करती हैं। आपको याद रखना है एग्जाम में, एम्स जोधपुर 2016 का जो पेपर हुआ था उसमें आ चुका है। तो एच सी एल का सीक्रेशन कौन करती है? ऑक्सेंटिक और पेराइटल सेल्स। नेक्स्ट है चीफ सेल्स, तो ये पेप्सिनोजन, रेनिन एंड लाइपेज का सीक्रेशन करती हैं। म्यूकस नेक सेल्स, तो ये म्यूसिन का सीक्रेशन करती हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे पाइलोरिक ग्लैंड। तो पाइलोरिक ग्लैंड कहाँ पर प्रेजेंट होती है? एंट्रम ऑफ द पाइलोरस, जो लास्ट पार्ट है Stomach का, पाइलोरस एंड एंट्रम। तो यहाँ पर कौन सी ग्लैंड प्रेजेंट होती है? पाइलोरिक ग्लैंड। एक गैस्ट्रिन को प्रोड्यूस करती हैं, जो जी सेल्स, जो जी सेल्स के थ्रू प्रोड्यूस किया जाता है गैस्ट्रिन, उसको कौन सीक्रेट करती हैं? Pyloric gland. और जो गैस्ट्रिन है Pancreas को स्टिमुलेट करता है ताकि Pancreas पैंक्रियाटिक जूस का सीक्रेशन करे। तो आपको याद रखना है गैस्ट्रिन का जो गैस्ट्रिन का सीक्रेशन कौन कर रही है? पाइलोरिक ग्लैंड, जो कहाँ पर होती है? एंट्रम ऑफ द पाइलोरस में, जो Stomach का पार्ट है, लास्ट पार्ट। और जो सीक्रेट करेंगे गैस्ट्रिन, तो गैस्ट्रिन किसके थ्रू सीक्रेट हो रहा है? जी सेल्स के थ्रू। जो गैस्ट्रिन है Pancreas को स्टिमुलेट करने का काम करता है ताकि Pancreas क्या करे, पैंक्रियाटिक जूस का सीक्रेशन करें। नेक्स्ट बात करते हैं हम कार्डियक ग्लैंड की। तो कार्डियक ग्लैंड्स कहाँ पर होती हैं? जो फर्स्ट पार्ट है कार्डियम, जो Stomach का फर्स्ट पार्ट क्या है कार्डियम, वहाँ पर कार्डियक ग्लैंड प्रेजेंट होंगी।
और जो नियरेस्ट पार्ट होता है हार्ट का वहीं पर प्रेजेंट होंगी ये। तो Esophagus जहाँ पर ज्वाइन करता है किसको, Stomach को। मैंने अभी पहले ही बताया है कि कार्डिया क्या है, यहाँ पर Esophagus ज्वाइन करेगा Stomach को, और यहीं पर जो पार्ट रहेगा वो होगा हार्ट के लिए। तो कार्डिया है जो, जो कार्डियक ग्लैंड्स है यहाँ पर, तो कार्डियक ग्लैंड से ऐसी ग्लैंड है जो म्यूकस का सबसे ज़्यादा सीक्रेशन करती हैं, ये आपको याद रखना है। सबसे ज़्यादा जो म्यूकस का सीक्रेशन कौन करती हैं, कार्डियक ग्लैंड। दो तरीके की होती हैं, सॉरी यहाँ पर जो म्यूकोसा होती है वो दो तरीके की होती है, simple tubular with short duct और कंपाउंड रेसिमोस, एंड दूसरी होती है ड्यूडेनल ब्रूनर्स ग्लैंड। तो ब्रूनर्स ग्लैंड कहाँ पर पाई जाती हैं, कार्डियक ग्लैंड्स के अंदर ही। नेक्स्ट हम बात करते हैं गैस्ट्रिक जूस की। तो पर डे हमारे Stomach से 1200 से 1500 M L per day gastric juice का सीक्रेशन होता है और वो हाईली एसिडिक होता है, जिसका 1.5 टू 3.5 जो पीएच है वो कैसा होता है, 1.5 टू 3.5, क्योंकि HCl प्रेजेंट होने के कारण बहुत ही ज़्यादा एसिडिक हो जाता है। तो हमने पीएच स्केल पढ़ी है तो उसमें जो भी चीज़ें लेस देन सेवन के अंदर आती हैं, जो चौदह तक स्केल में काउंटिंग होती है, मैं कई बार आपको स्केल बता चुकी हूँ, तो उसमें जो काउंटिंग होती है लेस देन फोर्टीन होती, सेवन होती है सॉरी, तो हाईली एसिडिक नेचर में आएंगे वो कंटेंट जो पीएच वैल्यू है, और जो मोर देन सेवन होंगे वो किस में आते हैं, अल्कलाइन में। तो पीएच है जो गैस्ट्रिक जूस का वो कैसा होता है, एसिडिक होता है, क्योंकि वहाँ पर HCl प्रेजेंट होता है इसके कारण। नेक्स्ट बात करेंगे हम Pancreas. Pancreas से भी कई क्वेश्चन एग्जाम में आए हैं। तो Pancreas के मेनली दो काम होते हैं, दोनों तरीके से काम करती है, एंडोक्राइन भी और एक्सोक्राइन भी। जो इसका एंडोक्राइन फंक्शन है वो क्या है, हार्मोन का प्रोडक्शन करना, और एक्सोक्राइन क्या है, डाइजेस्टिव जूस का सीक्रेशन करना। मैंने आपको पहले ही बताया जो गैस्ट्रिन है क्या करता है, Pancreas के लिए स्टिमुलेट करता है ताकि पैंक्रियाटिक जूस को सीक्रेट कर सके। तो ये Pancreas का कौन सा काम हो गया, एक्सोक्राइन फंक्शन। नेक्स्ट है एंडोक्राइन में ये क्या करती है, हार्मोन्स का सीक्रेशन करती है, इंसुलिन, ग्लूकागोन, सोमेटोस्टेटिन। तो एक किससे सीक्रेट होते हैं, होते हैं Pancreas से। तो जो Pancreas के पार्ट हैं, चार पार्ट में इसको डिवाइड किया जाता है, head, neck, body and tail. तो यहाँ पर हेड, नेक, बॉडी, टेल में डिवाइड किया गया है जब Pancreas को, तो यहाँ पर इनके जो हेड, नेक, बॉडी पार्ट है इनके भी अलग अलग काम होते हैं। और वेट होता है Pancreas का एडल्ट बॉडी में होता है सिक्सटी ग्राम, साठ ग्राम की Pancreas होती है। और पीएच वैल्यू की बात की जाए तो यहाँ से जो Pancreas से पैंक्रियाटिक जूस सीक्रेट होंगे तो उसकी जो वैल्यू है वो पीएच वैल्यू होती है eight eight to eight point three, क्योंकि एल्कलाइन नेचर रहेगा, बाइकार्बोनेट प्रेजेंट रहेंगे, बाइकार्बोनेट आयन प्रेजेंट रहेंगे, जिसके कारण पैंक्रियाटिक जूस है उनका जो पीएच है वो कैसा हो जाएगा, एल्कलाइन नेचर का, और एक ऐसा होगा eight to eight point three.
और यहाँ पर जब बात जो सेल्स होती हैं Pancreas में कुछ अल्फा बीटा डेल्टा, तो अल्फा सेल्स की बात की जाए, देखिए यहाँ पर अल्फा सेल्स क्या सीक्रेट करती हैं, ग्लूकागोन को। आपको याद रखना है अल्फा सेल्स ग्लूकागोन को सीक्रेट करती हैं। जब भी हमारा ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ा हुआ हो तो क्या होता है कि जो अल्फा सेल्स हैं ग्लूकागोन का सीक्रेशन कर रही हैं। जब हाई हो तब क्या सीक्रेट करती हैं, बीटा सेल्स इंसुलिन का सीक्रेशन करती हैं ताकि जो ग्लूकोज लेवल है उसको घटा सकें। नेक्स्ट डेल्टा सेल्स तो सोमेटोस्टेटिन हार्मोन का है जो सीक्रेशन करती हैं। तो अलग अलग सेल्स अलग अलग अल्फा बीटा डेल्टा, तो अल्फा सेल्स क्या सीक्रेट करती हैं, ग्लूकागोन, बीटा सेल्स इंसुलिन का, और जो डेल्टा सेल्स हैं सोमेटोस्टेटिन का सॉरी सीक्रेशन करती हैं ताकि जो इंसुलिन और ग्लूकागोन लेवल है उसको कम किया जा सके। मेंटेन करने के लिए सोमेटोस्टेटिन हार्मोन है जो सीक्रेट करता है कौन, डेल्टा सेल्स। यहाँ पर जो Pancreas से एक क्वेश्चन और बनता है, आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस। तो आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस कहाँ पाए जाते हैं, Pancreas में। नेक्स्ट बात करेंगे हम Liver की। अभी हम जो जीआई ट्रैक्ट के वही पॉइंट पढ़ रहे हैं जो मेनली एग्जाम में आए हैं, क्योंकि आप लोग थ्योरी बहुत पढ़ चुके हैं, सभी के पास थ्योरी के नोट्स भी रहते हैं, तो यहाँ पर बेसिक पॉइंट्स पढ़ रहे हैं हम जो जनरली एग्जाम में आते हैं, और एक based on anatomy and physiology है। जो इसका सेकंड पार्ट होगा जीआई ट्रैक्ट का, वो होगा जो डिसीज होती हैं जीआई ट्रैक्ट में जो मेनली अफेक्ट करेंगी, मेनली एग्जाम्स में आती हैं, वही पढ़ेंगे। नेक्स्ट पार्ट है क्या, Liver, और जिसको हिंदी में कहा जाए तो यकृत या Liver पढ़ेंगे हम। तो Liver क्या है, लार्जेस्ट एक्सोक्राइन ग्लैंड है, बॉडी की लार्जेस्ट एक्सोक्राइन ग्लैंड क्या है, liver. Liver is the largest gland of the body. कौन सी, एक्सोक्राइन ग्लैंड। इसका वेट होता है अप्रोक्सीमेट एडल्ट में 1.5 केजी, 1500 ग्राम। और ये कहाँ पर प्रेजेंट होता है, इसकी जो प्रेजेंट है जनरली एग्जाम में यही आती है, और ये किस जो लार्जेस्ट ग्लैंड पूछा जाता है एग्जाम में, लार्जेस्ट ऑर्गन पूछा जाता है तो स्किन हो जाता है। लार्जेस्ट एक्सोक्राइन ग्लैंड पूछी जाए तो वो Liver है, फिर लार्जेस्ट ग्लैंड बस पूछे तो क्या है, Liver. तो Liver है जो कहाँ पर प्रेजेंट होता है, right upper quadrant of abdomen below the diaphragm in human. तो डायफ्राम के नीचे और कहाँ पर, राइट अपर क्वाड्रेंट में है जो क्या प्रेजेंट होता है, Liver. नेक्स्ट Liver में जो स्पेशल मैक्रोफेज सेल्स होती हैं इनको कुफर सेल्स कहा जाता है। एग्जाम में कई बार आ चुका है, कुफर सेल्स कहाँ पर प्रेजेंट होती हैं, होती हैं Liver में, जो फैगोसाइटोसिस के लिए हेल्पफुल होती हैं। और Liver क्या है, बॉडी का मेन मेटाबॉलिज्म, जो मेटाबॉलिक होता है, मेटाबॉलिज्म की प्रोसेस होती है बॉडी में जनरली, वो कहाँ पर होती है, Liver में। इवन हम कोई भी मेडिसिन लेते हैं तो 95% मेडिसिन है जिनका मेटाबॉलाइजेशन कहाँ पर होता है, Liver में। Liver एक एंटीकोआगुलेंट सीक्रेट करता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उसका नाम क्या है, हेपेरिन।
Liver बाइल का प्रोडक्शन भी करता है, बट उसको स्टोर करके कभी भी नहीं रखता। ये आपको याद रखना है कि Liver बाइल का प्रोडक्शन बस करता है, उसको स्टोर नहीं करता। उसका स्टोरेज है जो Gall bladder में होगा, प्रोड्यूस करके उसको कहाँ छोड़ देगा, Gall bladder में। और डेली Liver में जो ब्लड की सप्लाई होती है वो होती है पंद्रह सौ एम एल पर मिनट, जो टोटल कार्डियक आउटपुट है उसका बीस परसेंट। Liver से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि Liver लार्जेस्ट ग्लैंड है बॉडी की, जो एक्सोक्राइन ग्लैंड है। इसका वेट होता है वन पॉइंट फाइव के जी और पंद्रह सौ ग्राम। अब right upper quadrant of abdomen में प्रेजेंट रहेगा। जो जो कुफर सेल्स हैं वो Liver में पाई जाती हैं, जो फैगोसाइटोसिस की प्रोसेस में हेल्पफुल होती हैं। Liver बॉडी का मेन ऑर्गन है मेटाबॉलिज्म के लिए। Liver एंटीकोआगुलेंट सीक्रेट करता है जिसका नाम क्या है, हेपेरिन। बाइल का प्रोडक्शन भी Liver में ही होता है, लेकिन स्टोरेज नहीं होता है। स्टोरेज कहाँ होता है, Gall bladder में। ब्लड की सप्लाई होती है Liver में, वो होती है पंद्रह सौ एम एल पर मिनट, जो बीस परसेंट होती है टोटल कार्डियक आउटपुट के। सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है, आप चाहें तो इनको नोट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम Gall bladder की। इसको क्या कहा जाता है, रिजर्वर ऑफ बाइल। जो बाइल का प्रोडक्शन किया किसने, Liver ने, बट स्टोर किसने किया, Gall bladder ने। पियर शेप्ड ऑर्गन है, Liver के नीचे की तरफ प्रेजेंट होता है। देखिए यहाँ पर, तो ये कैसा है, पियर शेप्ड ऑर्गन है, बीनीथ द Liver प्रेजेंट रहेगा। बाइल का प्रोडक्शन Liver में होगा बट स्टोरेज Gall bladder में होगा। फैट इमल्सिफिकेशन के लिए बाइल बहुत ही इंपॉर्टेंट है और डेली हमारी बॉडी से है जो तीस से साठ एम एल बाइल है जो स्टोर किया जाता है Gall bladder में एक टाइम पर तीस से साठ एम एल बाइल का स्टोरेज ही होता है। जब यहाँ पर Gall bladder में यहाँ पर बाइल डक्ट है, किसी भी तरीके का ऑब्स्ट्रक्शन होता है तो बाइल क्या होगा, एक्सेस होगा, बढ़ेगा बॉडी में, जिसके कारण बहुत सारी कंडीशंस होती हैं। तो उनको हम किस में पढ़ेंगे, सेकंड पार्ट में, जो इसका डाइजेस्टिव ट्रैक्ट का सेकंड पार्ट पढ़ेंगे। नेक्स्ट पार्ट पार्ट आता है Small intestine, जो मेन ऑर्गन है, क्या है, Small intestine. जनरली इसकी लेंथ पूछी जाती है एग्जाम में, तो Small intestine की टोटल लेंथ कितनी होती है, फाइव मीटर। जो Small intestine नाम है इसका छोटी आंत, लेकिन ये बड़ी आंत से बड़ी होती है। कंपेयर किया जाए तो Small intestine कैसी होती है, Large intestine से बड़ी होती है। इसकी साइज क्या है, फाइव मीटर। और जो नब्बे से पंचानवे परसेंट न्यूट्रिएंट्स होते हैं हमारी बॉडी में, जब हम कुछ भी खाएं पिएं, नब्बे से पंचानवे परसेंट न्यूट्रिएंट्स हैं जो Small intestine में एब्जॉर्ब हो जाते हैं, और जो बाकी के पाँच से दस परसेंट बचते हैं कहाँ होते हैं, Large intestine में। Small intestine को स्मॉल बाउल के नाम से भी जाना जाता है। GI ट्रैक्ट का वो पार्ट है जहाँ पर सभी न्यूट्रिएंट्स और मिनरल का क्या होता है, एब्जॉर्प्शन किया जाता है। जो भी कुछ भी खाना खाएंगे हम तो उन सबका नब्बे से पंचानवे परसेंट एब्जॉर्प्शन कहाँ पर होगा, Small intestine में। और ये कहाँ पर प्रेजेंट होती है, lies between the stomach and large intestine, stomach और Large intestine के बीच में।
और क्या क्या रिसीव करती है? बाइल एंड पैंक्रियाटिक जूस। जो बाइल का जो सीक्रेशन है कौन कर रहा है, सॉरी बना कौन रहा है? Liver. फिर स्टोर किया गया Gall bladder में, इसको फिर छोड़ा कहाँ जाएगा? Small intestine में बाइल डक्ट के थ्रू। और पैंक्रियाटिक जूस आएगा तो पैंक्रियाटिक डक्ट के थ्रू, तो डाइजेशन के लिए इन सभी को इकट्ठा किया जाएगा कहाँ पर? Small intestine में। Small intestine के थ्री पार्ट होते हैं, duodenum, jejunum and ileum. Mainly इनके फंक्शन आते हैं एग्जाम में। तो ड्यूडेनम की बात की जाए तो ये शॉर्टेस्ट पार्ट है, 25 सेंटीमीटर जिसकी लेंथ होती है। यहाँ पर फिंगर लाइक प्रोट्रूजन प्रेजेंट होते हैं, इनको क्या कहा जाता है? विलाई। तो ड्यूडेनम की लेंथ कितनी है? 25 सेंटीमीटर। और ड्यूडेनम से एक एंजाइम का सीक्रेशन होता है कॉलीसिस्टोकाइनिन, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो कॉलीसिस्टोकाइनिन एंजाइम का सीक्रेशन कौन करता है? Small intestine का पार्ट फर्स्ट ड्यूडेनम, जो सबसे शॉर्टेस्ट पार्ट है Small intestine का। नेक्स्ट बात करते हैं जेजुनम की, तो इसकी लेंथ कितनी है? 2 मीटर। और ये मेनली जो एंटेरोसाइट सेल प्रेजेंट होंगी वहाँ पर, तो ये एब्जॉर्प्शन के लिए हेल्पफुल होंगी। स्मॉल न्यूट्रिएंट्स पार्टिकल्स हैं ये सभी कहाँ पर एब्जॉर्ब होंगे? ड्यूडेनम के बाद है जो जेजुनम में। वो मेन फंक्शन होगा, लास्ट पार्ट है इलियम। तो इलियम में मेनली क्या क्या चीज़ें एब्जॉर्ब होती हैं? Vitamin B twelve, bile salt या जो भी प्रोडक्ट बचे हुए रहें जेजुनम के बाद। तो यहाँ पर आपको इसके फंक्शन याद रखना है। जो इलियम, जेजुनम, ड्यूडेनम है, ये जो मेन है यहाँ पर देखिए एरो लगा के बताए हुए हैं मैंने। तो आयरन का एब्जॉर्प्शन कहाँ पर होता है? ड्यूडेनम में। ये जो पॉइंट यहाँ पर नोट डाउन किए हैं मैंने, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्रीवियसली एग्जाम में भी आ चुके हैं। तो आयरन का एब्जॉर्प्शन कहाँ पर होगा? ड्यूडेनम में। फॉलेट और विटामिन बी ट्वेल्व कहाँ पर एब्जॉर्ब होगा? ड्यूडेनम एंड जेजुनम में। Vitamin B twelve and bile salt कहाँ पर एब्जॉर्ब होंगे? इलियम में। वाटर का एब्जॉर्प्शन जो एस्मोसिस प्रोसेस के थ्रू होगा, और जो ये सभी प्रोसेस जो पैसिव डिफ्यूजन के थ्रू लिपिड का एब्जॉर्प्शन होगा कहाँ होंगे? Small intestine में। और सोडियम बाइकार्बोनेट एब्जॉर्ब किए जाते हैं एक्टिव ट्रांसपोर्ट के थ्रू, तो एक ग्लूकोज और अमीनो एसिड के को ट्रांसपोर्ट में हेल्पफुल होते हैं। फ्रक्टोज का एब्जॉर्प्शन भी Small intestine में होगा, तो फैसिलिटेड डिफ्यूजन के थ्रू ये प्रोसेस होंगी। मेनली आपको स्टार्टिंग के तीन पॉइंट याद रखना है, आयरन एब्जॉर्प्शन, फॉलेट एब्जॉर्प्शन और विटामिन बी ट्वेल्व का एब्जॉर्प्शन। नेक्स्ट है पेयर्स पैचेस। पेयर्स पैचेस कई बार एग्जाम में आया हुआ पॉइंट है। तो पेयर पैचेस कहाँ पर होते हैं? Small intestine में ही जो इलियम पार्ट है वहाँ पर प्रेजेंट रहेंगे। जो पेयर्स पैचेस क्या है? Small masses of lymphatic tissue जो कहाँ पर पाए जाते हैं? Ileum region of the small intestine. इनको एग्रीगेटेड लिम्फॉइड नोड्यूल्स के नाम से भी जाना जाता है, जो इम्यून सिस्टम के लिए हेल्पफुल होते हैं।
Next and last part is large intestine. Large intestine के कितने पार्ट होते हैं? Ascending colon, transverse, descending, sigmoid and rectum. तो असेंडिंग कोलन का जो सबसे लार्जेस्ट पार्ट है वो क्या है? Transverse colon. ये देखिए यहाँ पर अलग अलग पार्ट दिए हुए हैं। जो Digestive System है कहाँ से स्टार्ट हुआ? ये हुआ oral cavity से। एंड कहाँ तक होता है? Anal canal और Rectum में। Large intestine कितनी इसकी लेंथ होती है? डेढ़ मीटर, वन पॉइंट फाइव मीटर। और इसके जो छह सेक्शन हैं, सिक्स पार्ट में इसको डिवाइड किया गया है। सीकम प्लस असेंडिंग कोलोन, ये देखिए सीकम से क्या जुड़ा हुआ है? असेंडिंग कोलोन। फिर यहाँ पर है राइट हेपेटिक फ्लेक्सर, उसके बाद आती है ट्रांसवर्स कोलोन। इसका नाम ही जो यहाँ पर कर्व है जिसको लेके इसका नाम आप याद कर सकते हैं, ट्रांसवर्स कोलोन। नेक्स्ट आता है descending colon, next is sigmoid colon जो एस शेप्ड की होती है। यहाँ पर ये देखिए एस शेप्ड में है। और लास्ट पार्ट क्या है इसका? Rectum. तो ये हो गई Large intestine. यहाँ पर हमने बेसिक क्वेश्चन पढ़े हैं। सो आई होप गाइज आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोग इसको लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। जिन भी लोगों ने अभी तक पेपर दिए हुए होंगे जनरली Nursing के, तो उनको पता होंगे इसमें जो Digestive System से क्वेश्चन आए होंगे। इस वीडियो में से एटलीस्ट आपको तीन से चार क्वेश्चन जरूर एग्जाम्स में आ सकते हैं यदि Digestive System के बस क्वेश्चन आते हैं तो। नेक्स्ट पार्ट हम पढ़ेंगे इसका एम एस एन से रिलेट करते हो, मेडिकल सर्जिकल Nursing से रिलेट करते हो, हमें इस GI tract में क्या क्या डिसीज होती हैं, उनको कैसे ट्रीट किया जाता है, वो सभी पॉइंट हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। Thank you for watching us, bye bye.